नमस्ते दोस्तों, ओल्ड is गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में आज मैं आपको tharmbosis बीमारी के विषय में कुछ <clears throat> जानकारी दूंगा। Tharmbosis, सबसे पहले tharmbosis क्या है? Tharmbosis रक्त धमनी या नस में थक्के का गठन है, यानी कि अपनी जो नसें हैं उनके अंदर खून के थक्के जमने और गांठें सी बन जाने को tharmbosis कहते हैं। पैर की गहरी नस में थक्का बनता है तो इसे गहरी नस tharmbosis यानी कि डीवीटी के नाम से जाना जाता है। थक्का सामान्य रक्त के प्रवाह को कम या अवरुद्ध कर सकता है या अलग कर सकता है तथा अंग में जा सकता है। जब थक्का रक्त संचारण में चला जाता है तब फेफड़ों में ठहर जाता है, तब इसे फुफ्फुसीय एम्बोलिज्म यानी कि दिल का आवेश पीई के नाम से जाना जाता है। डीवीटी और पीई मिलकर शिरापरक थ्रोम्बोसिज्म वीटीआई बनाते हैं। विश्व में चार से एक व्यक्ति tharmbosis से उत्पन्न स्थिति के कारण <clears throat> मृत्यु को प्राप्त हो जाता है, जो कि वैश्विक मृत्यु और विकलांगता का एक प्रमुख कारण है। दिल के दौरे, थ्रोम्बोएम्बोलिज्म, स्ट्रोक और वीटीई के निहित कारणों में tharmbosis एक ऐसा कारण है जिसे रोका जा सकता है। हृदय रोग यानी कार्डियोवास्कुलर में होने वाली मृत्यु के कारणों का ये तीन प्रमुख है। डीवीटी के संकेत लक्षणों में पिंडली और या जांघ में दर्द का कोमलता, दबाने पर दर्द, पैर रखने या एड़ी में सूजन और या ध्यान देने योग्य चमड़ी के रंग में हल्कापन बदलाव, गर्माहट शामिल है। पी से पीड़ित लोग सांस की तकलीफ, तेज श्वसन, सीने में दर्द जो कि गहरी सांस के दौरान खराब हो सकती है, हृदय गति का तेज चलना, हल्केपन और या बेहोशी सी महसूस कर सकते हैं।
वीटीई के लिए जोखिम के कारकों में अस्पताल में भर्ती, सर्जरी, कैंसर, लंबे समय तक स्थिरता, पारिवारिक इतिहास, एस्ट्रोजन युक्त दवाइयाँ और गर्भावस्था या वर्तमान जन्म शामिल है। ये देखा गया कि वीटीई के 60 प्रतिशत तक मामले अस्पताल में भर्ती होने के कारण या बाद में दिखाई देते हैं। सक्रिय रहें। यदि आप भर्ती हुए हैं या यदि आपकी सर्जरी हुई है तो अपने चिकित्सक से वीटीई के जोखिम को, कारणों को और उसकी रोकथाम के विभिन्न उपायों के बारे में ज़रूर पूछना चाहिए। कुल मिला के Tharmbosis से अपने जितने शरीर के अंदर नस और नाड़ियाँ होती है तो उनमें रक्त प्रवाह होता रहता है। रक्त प्रवाह होता है तो उनके अंदर कोई विकार पैदा होने से थक्का जम जाता है, यानी खून का ऐसे गोल गोल छोटे छोटे थक्के के रूप में गिठाने मान लीजिए आप, तो वो पूरे शरीर की जो नसें हैं, नसें तो पूरे शरीर में होती हैं, तो उनके अंदर रुकावट बन जाती है। रक्त की रुकावट बनने से आदमी को ऑक्सीजन नहीं मिलता, उसकी ऑक्सीजन कम हो जाती है और उसको श्वास लेने में दिक्कत होती है और यहाँ तक कि मृत्यु हो जाती है। तो देखो, मैं इस बारे में इतना नहीं समझता इसकी क्या दवा होनी चाहिए। मेरे कहने से कोई दवा भी नहीं खाएं। वैसे जो जिस तरह की जो दवाइयाँ हैं, जैसे एंटीबायोटिक्स है अथवा एस्प्रिन है या पैरासीटामोल है, इस तरह की जो दवाइयाँ इस्तेमाल जो करते हैं उनको ये रोग Tharmbosis नहीं होता। अथवा Tharmbosis होने के बाद में इनका इस्तेमाल यदि किया जाए तो लाभ हो जाएगा। ये सब अपने चिकित्सक से, जो आपका परिवार का जो भी एलोपैथिक चिकित्सा है, उनसे परामर्श कीजिए। और मेरा सिर्फ मकसद Tharmbosis के बारे में और कुछ अपने मैं क्या बताऊं, वैसे ही याद रहता है कि भाई इसमें ये दवाई लगती है तो मैंने आपको बता दिया। तो अपना ख्याल रखें, यानी कि खून के अंदर थक्का न जमे तो इसके लिए जो उपाय हैं वो उनको करना चाहिए और अपने को इस घातक बीमारी से बचना चाहिए। जैसे साइटिका नर्व का जो दर्द होता है तो वो भी एक तरह का Tharmbosis ही होता है। जो उस नस के अंदर जो रक्त की सप्लाई है तो बीच के अंदर गांठें बन जाती है, थक्का बन जाती है और फिर उसमें असहनीय दर्द होता है, जिसे साइटिक के दर्द के नर्व के नाम से उसे अलग नामकरण दे दिया। दोस्तों, आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।